सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकोन को दबाईए हमारी लेटर्स वीडियो सबसे पहले देखने के लिए कई बार तो मैं कहता हूँ कि हमारे पूरवजों ने बड़ी बड़ी गलतिया करी है अब हम डो रहे हैं बटवारा कर दिया बाप जब दो बेटों को मकान बना कर अलग अलग देता है तो भया तेरा ये इसमें तू रहे इसमें तू रहे यहां तो बाटने के बाद भी जमेला खड़ा हुआ है अभी भी जमेला खड़ा है बटवारा हुआ लेकिन अधूरा हुआ है क्योंकि गांधी जी ने कहा कि जो जाहूं नहीं रहे जाए पटल साब तो कहते तो ऐसा नहीं जैसा किया तो वैसे हो नहीं तो तो महरा आज ठंदना की गई है तो ब्राहमण कौन जिसके माता पिता द खांदान की हो और उससे जब राहलत हो ता उससे बूलते है ब्राहमण और एक बीगडवड़े तो प्रप्राहमण नहीं है और आजकल तो बड़ी विडम बना है आग सब जगें लग गई बड़े सहर का कचला छोटे सहर में आता है और छोटे सहर सिर दियात में चला जाता है पहले बड़े सहर के लोग बिगडते हैं क्या रखा है जातियों में तो फिर खुत्ते विल्दी के साथ साधी कर लो, क्या रखा चाती हो, अंतर जाती विवाह करो, फिर अंतर जाती अंतर राश्टी विवाह करो, फिर जानवरों के साथ विवाह करो, फिर बंदरिया के साथ विवाह करो, फिर जहां मना आए वहां विवाह करो, कौन मना कर रहा ह अंतर जाती विवाहे अच्छा सरकार भी परोशान दे रहिए इदि सनातन धर्म की रक्षा करनी है किसी भी सरकार को तो अंतर जाती विवाहे पर रोक लगाओ तब इस अनातन धर्म बचेगा नहीं तो नहीं बचेगा रोक लगाईए चाहो कोई भी सरकार हो भोदी साब आप भी इदी सनातन धर्म की रक्षा करणा ही चाहेते हैं तो एक ऐसा कानून बनाओ कि बिना माता पिता की मर्जी के कोई वेटाविटी साधी करी न पढ़ 25 साल तक मैया बापने पाला पोशा बढ़ा किया अपने सरी में फटे कपड़े पहने इसको खिला पिला कर त्यार किया और पांच मैं कहता हम आप से कुछ लेना देना नहीं वो पांच मैं आई और पांच मैं जो आई वो तेरी सगी हो गई वो तेरा सगा हो गया और 25 साल वाला तेरा बेकार है इसलिए ऐसा कानूँ बनाईए कि बिना माता पिता की मरजी के कोई भी बेटा और बेटी साधी कर ही ना पर अंतर जाती विवाहे पर रोक लगनी जाएए पूरी तरह से नहीं तो सनातन धर्म नहीं बचेगा और सनातन धर्म को मिटाने के लिए विदेसी लोग लगे हुए है किसी ना किसी रूप में लगे है यो नहीं की देन है अंतर जाती विवाहे विदेशियों की देन हैं तरजाती विवा है, क्योंकि विदेश में कोई इस्त्री नहीं होती है, आज कोई खल, कोई परसो कोई, जो देखें इधर डोलता ऊधर डोलता चुहे बिल्ली कुत्ते की इधर डोलते, वहाँ कोई सितानत नहीं है, जैसे जानवरों में जब जानवर में बालक का जनम होता है जब बड़ा हो जाता है तो रिष्टे खटम हो जाते जानवर में जब बालक बड़ा हो जाते तो रिष्टे खटम हो जाते लेकिन हमारे यहां रिष्टे आजीवन रहते हैं मृत्व परियंद रहते हैं मेरे फला दादा, मेरे फला बाबा, मेरे फला बाबा के बाबा ये सब रिष्टि रहते हैं ये कहां एक्किवल हमारे सनातन धर्म में रिष्टि है और कई नहीं है इसलिए सनातन धर्म सारे विश्व का केंदर बिंदू है भारत सारे विश्व का किंद्र विंदू है और भारत को अध्यात्म देने वाला भी विदेशों का अध्यात्म देने वाला भी भारत ही है इसलिए सनातन धर्म के उपर सभी की निगाए है इसलिए सारे चाहेते इसलाम भी चाहेता किर्शन भी चाहेता कि सनातन धर्म खतम हो जाए तो भहिया अब इस देश के नेताओं को चाहिए कुछ जैसा कानून बनाओ ताकि इसकी रक्षा हो सके और सबसे बड़ा कानून अंतर जाती विवाह है दो चीज सुधर जाए सब सुधर जाए दो चीज बस दो चीज को समाले देश की सरकार सब समझ जाएगा रोटी और बेटी बस हमारे हिंदू भाई जागे और दो चीज समाले रोटी और बेटी खान पान सुद्ध हो जाए और बेटी सही हो जाए पूरे धर्म की रक्षा हो जाएगी